हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Informate Education में। सो गाइस, मेरा नाम है Rohit Prajapati and today we are going to discuss about NHB. NHB means National Housing Bank. इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में काफ़ी डिटेल में इस वीडियो में जानने वाले हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स आप में से होंगे जो किसी एग्जाम वगैरह को प्रिपेयर कर रहे हैं, तो आप तो पक्का इस वीडियो को लास्ट तक देखना। देखो कई बार होता है कि क्वेश्चन आ जाते हैं तो आपके लिए ईजी होगा उनको आंसर करना, और नॉर्मल पर्सन भी हो तो भी जानना जरूरी है। देखो एक one of the important institutions कह लो या फिर रेगुलेटरी बॉडी कह लो जो कि इंडिया की है। बहुत सारी चीज़ों पे ये लोग वर्क करते हैं। नाम से वैसे आपको काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो रही होंगी, लेकिन इस वीडियो में हम काफ़ी डिटेल में जानने वाले हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। चलो शुरू करते हैं, लेट्स गो। सो देखो, national housing bank, ठीक है, is the apex regulatory body for overall regulation and licensing. Regulation मतलब पूरी जांच पड़ताल करती है, निगरानी रखती है कि सही से काम हो रहा है कि नहीं, और साथ साथ लाइसेंसिंग भी, लाइसेंसिंग भी प्रोवाइड करती है किसको, जो कि होती है housing finance companies in India, ठीक है, जो भी क्रेडिट वगैरह फाइनेंस वगैरह प्रोवाइड करती हैं हाउसिंग से रिलेटेड, ठीक है, ताकि आप इजीली घर बना पाओ, उनको ये लोग रेगुलेट करते हैं कि ये लोग सही तरीके से वर्क कर रहे हैं कि नहीं, गवर्नमेंट की सारी रूल रेगुलेशन या पॉलिसीज़ को अच्छे से फॉलो कर रहे हैं कि नहीं, ओवरऑल सही तरीके से काम हो रहा है कि नहीं, हर किसी को अच्छे से फाइनेंस वगैरह प्रोवाइड हो पा रही है कि नहीं, ठीक है। और साथ साथ लाइसेंसिंग भी प्रोवाइड करते हैं कि आप किस एरिया में वर्क कर सकते हो, अगर आपको लाइसेंस चाहिए तो इस ऑर्गेनाइजेशन से ही मिलेगा, specially in the housing finance companies area में, ठीक है। ऐसे ही और भी तीन ऑर्गेनाइजेशन हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर पर वर्क करती हैं, जैसे नबार्ड हो गया, वो एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट में वर्क करती है, ठीक है, रूरल डेवलपमेंट में। और सिडबी हो गया, सिडबी किस पे वर्क करती है, स्मॉल इंडस्ट्रीज़ पे, एमएसएमई जो सेक्टर होते हैं ना उन पे वर्क करती है। और एक और ऑर्गेनाइजेशन है जो कि है एग्जिम बैंक। एग्जिम बैंक किस पे वर्क करती है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं उनसे रिलेटेड वो लोग वर्क करते हैं, उनसे रिलेटेड जो फाइनेंशियल सर्विस होती हैं और सारी चीज़ों को रेगुलेट करने की कोशिश करते हैं। So it comes under the ministry of finance. Ministry of finance के अंडर में आता है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है। ये पूरी तरह से ऑर्गेनाइजेशन गवर्नमेंट है, ठीक है। It was set up on nine July, ninth July nineteen eighty eight, नौ जुलाई उन्नीस सौ अट्ठासी में इसको सेटअप किया गया था under the National Housing Bank Act 1987। Parliament में पास किया गया था, उसके जरिए इस ऑर्गेनाइजेशन को बनाया गया था। 9 जुलाई 1988 में इसको स्टैब्लिश हो गया था, मतलब ये, ठीक है। So the finance act 2019 has amended the National Housing Bank Act 1987। 2019 में इसका जो एक्ट था फाइनेंस एक्ट के थ्रू उसको अमेंड किया गया, उसमें कुछ बदलाव किए गए। The amendment confers the power of regulation of housing finance companies H F Cs to Reserve Bank of India. Reserve Bank of India के पास इसकी पावर कन्फर कर, कर दी गई, ठीक है। सो आगे चलते हैं। देखो, सो जिस ऑर्गेनाइजेशन का जो हेडक्वार्टर है वो है न्यू दिल्ली इंडिया में, ठीक है, हमारे देश की राजधानी है। और जो उसके मैनेजिंग डायरेक्टर कह लो या चेयरपर्सन कह लो वो है शारदा कुमार होटा, ठीक है।
NHB registers and supervises housing finance companies HFCs, ठीक है, ये लोग रजिस्टर्स भी करते हैं, इनके द्वारा ही रजिस्टर किया जाता है एंड सुपरवाइज करते हैं कि कैसे आप जो भी गवर्नमेंट की पॉलिसीज है उसको अच्छे से वर्क कर सकते हैं और कैसे आज बढ़िया तरीके से आप फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं जो भी हाउसिंग फाइनेंशियल एरियाज़ में है, उन ऑर्गेनाइजेशन को सुपरवाइज भी करते हैं लोग, ठीक है। Keep surveillance through on site and off site mechanism, नज़र निगरानी भी रखते हैं ये लोग कि हाँ भाई ये लोग सही तरीके से काम कर रहे हैं कि नहीं, कोई गलत प्रैक्टिसेस तो नहीं कर रहे हैं, कुछ गलत तरीके से काम तो नहीं हो रहा, ठीक है। And coordinates with the other regulators also, जो दूसरी रेगुलेटरी बॉडीज़ होती हैं जैसे नाबार्ड हो गया या फिर कोई और ऑर्गेनाइजेशन हो गई, उनके साथ भी कोऑर्डिनेट करते हैं कि हाँ जी सही तरीके से वर्क हो रहा है या फिर आपके पास कोई गलत तरीका हो रहा है तो हम फोकस कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसमें। अब यहाँ पे गाइस इसका है विजन एंड मिशन। ये विजन एंड मिशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। आप इनको मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ, आप अच्छे से समझ लेना। Promote
Promoting inclusive expansion with stability in housing finance market.
जो इनका मिशन है वो है to harness and promote market potential to serve the housing needs of all segments of the population with the focus on low and moderate income housing, ठीक है। अब आगे चलते हैं, देखो यहाँ पे आ जाता है इनका ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं। यहाँ पे मेन चीज़ आती है इनकी किस तरीके से वर्क करते हैं और किस तरीके से ये लोग चाहते हैं कि डेवलपमेंट हो इस एरिया का, जो भी हाउसिंग फाइनेंस वाला एरिया है। So to promote a sound, healthy, viable and cost effective housing, housing finance to cater all segments of the population, मतलब हर तरह का जो भी इनकम ग्रुप है इंडिया में उसकी उन पॉपुलेशन को टारगेट किया जाता है to integrate housing finance system with the overall finance system, ठीक है, समझ आ गई बात। अगला है to promote a network of dedicated housing finance institutions to adequately serve various regions different income groups. बात समझ आ रही है, पूरे ऑल ओवर इंडिया में अलग अलग एरिया में ये लोग लाइसेंस प्रोवाइड करते हैं ताकि हर एक जो इंडिया का ग्रुप है, चाहे कम पैसे कमाने वाले हों चाहे ज़्यादा पैसे कमाने वाले हों, उन सबको टारगेट किया जाए और उनके सबके पास फाइनेंसिंग प्रोवाइड की जाए ताकि वो ईजिली अपना हाउसिंग वगैरह जो भी है लेना उनको ले सकें, ठीक है। तो वो ये लोग डायरेक्ट नहीं करते, ये लोग जो भी हाउसिंग फाइनेंस वगैरह जो कंपनीज हैं उनके थ्रू करवाते हैं, ठीक है। लेकिन ये लोग रेगुलेट करते हैं उस चीज़ को, तो एक रेगुलेटरी बॉडी है ये, ठीक है। To augment resources for the sector and channelize them for housing, अच्छे तरीके से चैनलाइज करने की कोशिश की जाती है। To make housing credit more affordable, affordable बनाया जाता है ताकि कम से कम इंटरेस्ट पे ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये जो फाइनेंशियल सर्विसेज हैं इनको एक्वायर कर सकें, ईजिली ले पाएँ और अच्छे से अपने जो भी उनके फ्यूचर प्लान्स हैं उस पर वर्क कर सकें, ठीक है। To regulate the activities of housing finance companies based on regulatory and supervisory authority drive under the act. जो इनके द्वारा एक्ट बनाया गया है उसमें जो इनके रूल्स, रेगुलेशन, गाइडलाइंस और जो भी पॉलिसीज़ हैं उसके थ्रू ये लोग वर्क करते हैं ताकि अच्छे से ये पूरा सिस्टम चलाया जा सके। To encourage augmentation of supply of buildable land and also building materials for the housing and to upgrade the housing stock in the country, ठीक है, ये सारी चीज़ों पे भी वर्क करते हैं। To encourage public Agencies to emerge as the facilitator and supplier of the service land for the housing. ये सारे के सारे इनके ऑब्जेक्टिव्स हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से बनाए हैं और मोर फोकस्ड हैं कि कैसे ज़्यादा बेहतर सिस्टम बनाया जाए एक हाउसिंग फाइनेंस का इंडिया में। ठीक है गाइस, सो आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। अगर आप इसमें और भी काफ़ी कुछ जानना चाहते हैं कि किस तरीके से ये लोग फाइनेंस प्रोवाइड करते हैं, कितना ये लोग फाइनेंस प्रोवाइड करते हैं, तो इनकी जो वेबसाइट है आप ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। वहाँ पर बहुत ही डिटेल में इनकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट वगैरह भी अवेलेबल है, आप चाहे तो चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस, आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा अबाउट दिस ऑर्गेनाइजेशन। ऐसी ही बहुत सारी इन्फॉर्मेशनल वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। ठीक है, मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।